नमस्कार दोस्तों, केंद्र सरकार में मंत्री Chirag Paswan ने हरियाणा सरकार के खिलाफ दे दिया है बड़ा बयान। जैसा कि आपको मालूम होगा, हरियाणा में अभी अभी भाजपा सरकार बनी है और Chirag Paswan भाजपा के साथ गठबंधन में है और केंद्र में मंत्री भी है। और आपको मालूम होगा जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था वर्गीकरण का, यानी कि कोटे में कोटे का फैसला, उसके खिलाफ Chirag Paswan शुरू से है और उन्होंने ये भी कहा था कि हमारी पार्टी इस फैसले का विरोध करती है और हम सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डालेंगे जिस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने वर्गीकरण का फैसला किया है इसके खिलाफ। लेकिन आपको पता ही होगा सुप्रीम कोर्ट ने जितनी भी पिटीशंस थी सबको खारिज कर दिया है और तेलंगाना में कांग्रेस सरकार, कर्नाटक में कांग्रेस सरकार और अब हरियाणा में जो नई नवेली हरियाणा सरकार बनी है, यानी कि भाजपा सरकार बनी है, वो वर्गीकरण अपने राज्य में लागू करने जा रही है, यानी कि दलितों की एकता तोड़ने जा रही है, कोटे में कोटा लागू करने जा रही है। इसको लेकर Chirag Paswan का एक बड़ा बयान आया है। Chirag Paswan ने कहा है कि हम हरियाणा सरकार से सहमत नहीं हैं और हम जाति की बात नहीं जमात की बात करते हैं। तो ये बयान बहुत बड़ा निकल कर आ रहा है Chirag Paswan का। Chirag Paswan जिनको मोदी का हनुमान कहा जा रहा था, उन्होंने अब भाजपा सरकार के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है, क्योंकि दोस्तों वो पहले से कह रहे हैं कि ये जो वर्गीकरण का फैसला है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और हमारी पार्टी और हम लोग दलित समाज के जितने भी नेता है इसका सपोर्ट नहीं करते हैं। भलाई कुछ मुट्ठी भर लोग या फिर कुछ उंगलियों पे गिने जाने वाले लोग सपोर्ट करें, लेकिन जो समझदार लोग हैं वो इसका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो उनका साफ-साफ कहना है हरियाणा सरकार का जो फैसला है हम उससे सहमत नहीं हैं और हम जाति की नहीं जमात की बात करना चाहते हैं। तो दोस्तों अपनी ही जो गठबंधन की सरकार है उसके खिलाफ बोलना शुरू कर दिए हैं Chirag Paswan और उनका यह बड़ा बयान, इसके कई मायने निकाले जा सकते हैं। हालांकि इस बयान को आप किस प्रकार से देखते हैं नीचे कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं।